और चलिए खबरों की शुरुआत एक बड़ी जानकारी के साथ करते हैं। पंचायत चुनाव से जुड़ी ये बड़ी खबर आप तक बता दें। दरअसल लिसाना गांव में आज पुनर्मतदान हो रहा है। Rewari के लिसाना गांव का मामला है। वार्ड नंबर छह, चार और छह में आज दोबारा से वोटिंग हो रही है पंच पद को लेकर। आपको बता दें कि जब बारह नवंबर को मतदान हुए थे उस वक्त बैलेट पेपर के चलते वोटिंग नहीं हो पाई थी लिसाना गांव में, जिसके बाद आज फिर पुनर्मतदान हो रहा है। वार्ड नंबर चार और वार्ड नंबर छह में वोटिंग की प्रक्रिया जारी है। और ज्यादा बातचीत जानकारी के लिए सुरेंद्र गौड़ हमारे सहयोगी Rewari से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सुरेंद्र, आज फिर मतदान हो रहा है Rewari के लिसाना गांव में, किस तरह का माहौल नजर आ रहा है और क्या कुछ तैयारियां प्रशासन की ओर से आज को लेकर की गई हैं?
जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ बारह नवंबर को मतदान होना होना था पंची के चुनाव के लिए, पंच के चुनाव के लिए, लेकिन यहाँ बैलेट पेपर में जो चुनाव चिन्ह थे वो ऊपर नीचे होने के कारण यहाँ मतदान कैंसिल कर दिया गया और आज दोबारा से मतदान कराना कराया गया।
हम्म
अगर बात करें तो यहाँ सुरक्षा की सुरक्षा को आप देख सकते हैं कि स्वरूप गेट के बाहर ही भारी पुलिस बल जो है तैनात है और यहाँ से कर कर जो आगे अगर आप देखेंगे यहाँ जो मतदान केंद्र है यहाँ पर भी भारी पुलिस यहाँ तैनात है। पुलिस बल यहाँ पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रही है। यहाँ तक कि जो सदर के एस एच ओ हैं वो भी यहाँ सुबह से ही डटे हुए हैं। अगर बात करें तो यहाँ मतदान जो है अभी तक वार्ड नंबर चार और वार्ड नंबर छह में होना था, जिसमें वार्ड नंबर चार में एक सौ इक्यावन मतदाता है, वहीं वार्ड नंबर छह में एक सौ उनसठ मतदाता है। अगर बात करो एक सौ वार्ड नंबर चार में इकतालीस जो है मतदाता अपने मत का उपयोग कर चुके हैं, वहीं वार्ड नंबर छह में तिरसठ मतदाता अपना मत का उपयोग कर चुके हैं।
हम्म
यहाँ आप ग्रामीण को भी देख रहे होंगे, आप मतदान करके आ रहे हैं अभी,
हाँ जी, मतदान करके आए।
क्या मुद्दे रहे होंगे यहाँ पर?
मुद्दा विकास का ही है जी, पानी का, बिजली का, गलियों का, लाइट का, यही मुद्दा है।
यही मुद्दे हैं
हाँ।
जी। देख आप देख रहे होंगे मतदान करके आए हैं, बाहर निकले हैं, अब अब ये कह रहे हैं कि विकास ही एक मुद्दा था, विकास के नाम पर ही यहाँ मत का उपयोग ये करके आए हैं। आप देख रहे होंगे कि महिला भी जो है यहाँ अभी अभी अपनी मत का प्रयोग करने आई है और आप यहाँ सामने देख रहे होंगे कि यहाँ जो है आप बूथ बूथ है, यहाँ ये बूथ है, ये बूथ पर जो है अपना मत का प्रयोग यहाँ कर रहे हैं। अगर बात करें अगर बात कर ले यहाँ जो है लगातार मतदान अभी यहाँ जारी है। जी
बिल्कुल सुरेंद्र, मतदान लगातार जारी है। दो वार्ड को लेकर दरअसल वोटिंग हो रही, वार्ड नंबर चार और वार्ड नंबर छह। अब जिस तरह से आपने भी दिखाया कि लगातार जो मतदाता हैं वो मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं, लेकिन अगर सुरेंद्र देखा जाए बारह तारीख की तुलना में आज क्या उतना उत्साह लोगों में नजर आ रहा है मतदान को लेकर या फिर नहीं?
जी अगर बात कर ले तो लगातार अगर बात करें तो यहाँ मतदाता आ रहे हैं। अभी आप देख रहे होंगे कि लगातार मत मतदाता यहाँ पहुंच रहे हैं। उत्साह है मतदाताओं में, क्योंकि करीब उन्नीस माह बाद आज जो है दोबारा से उनको सरकार चुनने का मौका मिल रही है, तो कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि मतदाताओं में काफी उत्साह यहाँ देखने को मिल रहा है।
हम्म
अगर बात करें तो जो अभी तक लगभग साठ प्रतिशत के आसपास आज जिस तरीके से मतदान हुआ तो कहीं ना कहीं मतदाताओं में उत्साह माना जा रहा है। जी
निश्चित तौर पर सुरेंद्र, मतदाताओं में उत्साह है और भारी संख्या में वोट करने के लिए लोग उमड़ भी रहे हैं। तो माना जाए सुरेंद्र, जिस तरह से आपने संख्या बताई दोनों ही वार्ड में मतदाताओं की, उससे तो लगता यह है कि ज्यादा समय नहीं लगेगा और बहुत जल्द जो पूरी वोटिंग की प्रक्रिया है दोनों वार्ड को लेकर वो संपन्न हो जाएगी।
जी बिल्कुल, अगर इस जिस तरीके से मतदान चल रहा है, ये माना जा रहा है कि लगभग एक या दो घंटे बाद में ही जो मतदाता अपना मत का प्रयोग कर चुके होंगे।
जी
लेकिन जो समय जिस तरीके से चुनाव आयोग का समय निर्धारित है उसके बाद ही जो है यहाँ का जो परिणाम है उसको घोषित किया जाएगा। इसके जो लगातार आप देख रहे हैं यहाँ ये बूथ है और ये बूथ पर जो है लगातार अभी यहाँ पुलिस बल भी तैनात है और मतदाता और एजेंट भी यहाँ उपस्थित है। अगर बात करिए तो बूथ नंबर चौंतीस है, यहाँ जो है लगातार जो बूथ नंबर चौंतीस में और पैंतीस में दोनों में यहाँ पंचों का चुनाव होना है। जी
सुरेंद्र, एक बार तस्वीरें भी दिखाइए किस तरह का माहौल फिलहाल बूथ पर नजर आ रहा है और क्या कुछ तैयारियां की गई हैं प्रशासन की ओर से, लोगों से भी बात करने का प्रयास कीजिए।
अगर बात करें लगातार, अगर आप देख रहे होंगे कि अगर इंतजामात की बात है तो सुरक्षा की पूरी तरीके से सुरक्षा के चाक चौबंद प्रबंध है। अगर पुलिसकर्मी देख रहे होंगे या पुलिसकर्मी भी है और लगातार जो है यहाँ मतदान की जो प्रक्रिया है वो भी सुचारू रूप से जारी है। अभी आप देख रहे होंगे यहाँ तो है चुनाव चिन्ह लगाया जा रहा है। आज लोकतंत्र का प्रतीक है, आज निष्पक्ष चुनाव का प्रतीक है। मतलब प्रयोग करने के लिए अंदर जाएंगे, वार्ड नंबर बूथ नंबर पैंतीस है। अगर बात करें तो पुलिसकर्मी भी यहाँ मौजूद है, लगातार तत्परता से अपनी ड्यूटी में यहाँ जुटे हुए हैं। ये अब मतदान आप मतदान करने आए?
हाँ जी, मतदान कर।
वार्ड नंबर कौन सा? छह है। आप चुनाव पहले स्थगित हो गए थे बारह तारीख को, कहीं दिक्कत कहीं दिक्कतें हुई आपको?
दिक्कत तो यही हुई है कि पहले वो गलत हो गया, इस वजह दोबारा आना पड़ रहा है, और कोई दिक्कत नहीं।
दोबारा आना पड़ रहा है। अभी मुद्दे क्या रहेंगे सरकार सुन सुन रहे हैं आप छोटी सरकार?
अरे मुद्दा तो यही है, गाँव का विकास हो।
जी बिल्कुल,
भाईचारा बनाए रखे।
बिल्कुल आप जो है आप देख रहे होंगे लगातार ये कह रहे हैं विकास जो है विकास होता है, विकास का मुद्दा इसमें माना जा रहा है और मतदाताओं में किसी प्रकार की कोई वो नहीं है। सीधे यहाँ ड्यूटी मजिस्ट्रेट भी है। सर थोड़ा बताएंगे क्या है?
ये इलेक्शन है, पंच का इलेक्शन चुनाव होगा बारह तारीख को होना था, लेकिन चुनाव चिन्ह बदलने की वजह से आज
जी, बदलने की वजह से कितने प्रतिशत अभी तक मतदान हो चुका है?
Sixty percent.
Sixty percent. ये चुनाव अधिकारी है, ये बता रहे हैं कि साठ प्रतिशत तक अभी तक मतदान हो चुका है।
जी
सर ये भी जानना चाहेंगे कि कब तक ये जो ये चुनाव के समय होगा?
सुबह सात से शाम को छह बजे तक होता है।
छह बजे तक, छह बजे के बाद भी ही परिणाम आएंगे।
छह बजे बाद काउंटिंग।
जी बिल्कुल, ये बता रहे हैं कि शाम को छह बजे तक ये मतदान खुला रहेगा और उसके बाद जो है इसकी काउंटिंग करके परिणाम घोषित किए जाएंगे।
हम्म
जी।
बिल्कुल सुरेंद्र, लोगों में भी उत्साह नजर आ रहा है। हालांकि पुनर्मतदान जरूर पंच पद को लेकर इन दोनों ही वार्डों में हो रहा हो, लेकिन निश्चित तौर पर लोगों में जरूर उत्साह कहीं ना कहीं अपने पंच को चुनने के लिए नजर आ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम बातचीत और जानकारी देने के लिए। तो आपको बता दें कि Rewari के लिसाना गांव में पुनर्मतदान आज हो रहा है। वार्ड नंबर चार और वार्ड नंबर छह में आज वोटिंग की प्रक्रिया को एक बार फिर शुरू किया गया है। तकरीबन साठ प्रतिशत वोट जो हैं वो डाल दिए गए हैं। दरअसल बारह तारीख को बैलेट पेपर में कुछ गड़बड़ी की वजह से, गलती की वजह से उस दिन मतदान नहीं हो पाए थे, जिसकी वजह से आज का दिन निर्धारित किया गया था पुनर्मतदान को लेकर। और जो सुरक्षा व्यवस्था है या फिर तैयारियां हैं प्रशासन की ओर से, ताकि लोगों को किसी प्रकार की परेशानी ना आए और शांतिपूर्ण तरीके से पूरे मतदान की जो प्रक्रिया है उसे संपन्न कराया जाए, उसके अनुसार ही यहां पर काम किया जा रहा है। Rewari के लिसाना गांव में पुनर्मतदान हो रहा है। आपको बता दें, तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं लिसाना गांव की, जहां पर वार्ड नंबर चार और वार्ड नंबर छह में वोटिंग हो रही है। दरअसल बारह तारीख को जब दूसरे चरण के चुनाव हो रहे थे उस वक्त मतदान नहीं हो पाया था।